एक प्राइब कड़ी की रेश्पी लेकर आई हूँ इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही टेश्टी रगता है तो इस वीडियो को आप लाश्क तक लेखिए अगर आज की मेरी रेश्पी आपको पसंदा आए तो मेरी सेनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए, सेयर कीजिए और कमेंट करना मत भूरिए फ्राइए एक कड़ी बनाने के लिए हमने छे अंडा लिया है अंडा वाइल कड़के हमने चील लिया है अब हम उसके दो पीस करेंगे तो हम बीच से ऐसे दो पीस काट लेंगे सभी अंडे को हमें ऐसे ही काट लेना है हमने सभी अंडे को दो पीस में कर लिया है अब हम नेक्स प्रोचे शुरू करेंगे अंडे को हमने काट लिया अब उसके हम थोड़ा थोड़ा रेट चिली पाउडर ची रख देंगे थोड़ा थोड़ा ऐसे रेट चिली पाउडर डालेंगे हम हम थोड़ा सा नमग भी राल देंगे यानि कि सभी अंडे पर हल्का हल्का छिरकाओ हो जाना चाहिए हम में हम चुटकी भड़ ठीड़़ रख लेंगे तो हल्दी को हम थोड़ा थोड़ा इस पर छिरख लेंगे अब हम एक कटोडी में दो बड़े चमच चने का आटा याने की बेशन देंगे उस बेशन में भी हम चुटकी भर हल्दी डालेंगे वन फोर्स चमच हम नमक डालेंगे और आधा चमच लाल चिली पॉडर याने की लाल मीच पॉडर अब हम सारे इंगी बेश को अच्छे से मीक्स कर देंगे अब थोड़ा थोड़ा हम पानी राके इसको एक गाढ़ा साग भूल बनाएंगे पानी हम थोड़ा थोड़ा ही डानेंगे नहीं तो नमस पड़ जाता है वेशम को हमने थोड़ा थोड़ा पान गया कि एक काढ़ा सा घूल बना दिया है आप खूल का consistency पाड़े के खूल की जैसा रख सकते हैं अब हम गैस की तरफ चलेंगे गैस के हमने एक फ्राइ पैन रख लिया है हम गैस को आउन कर लेंगे पैन गरम हो चुका है अब हम उसमें एक बड़ा चमस तेल डालेंगे और तेल को अच्छे से गरम होने देंगे तेल गरम हो चुका है अब हम क्या करेंगे यहां दो ले लेंगे और एक अंडे के पीस को हम ऐसे गोल में डुबाएंगे तो ऐसे हम साधानी से गोल में डुबाएंगे और धीरे धीरे हम इसे तेल में छोड़ते जाएंगे एक अंडे को हम तेल में डुबाएंगे तो अंडे को हम गोल में डुबा डुबाएंगे और तेल में डालते जाएंगे एक साथ में इतना अंडा आज सके उतना हम फ्राइपन में डाल देंगे अब हम क्या करेंगे, अंडे को एक इस करके टार्न कर लेंगी, तो हमने जो बहले अंडा डाला था उसको भीरे से अचे टार्न कर लेंगे, दोनों साइब से हमें करा रहा हैं कि हम टाई कर लेना है, यदि टाई अंडा कशी देशनी वनता है, कि अदे कर लिया है आप बेग सकते हैं तो अब खड़ने की मदद से एक-एक को एक फ्लेट में किसे पेपर रख के निकाल लेंगे बहुत ही आथानी से काई हो जाता है और तखाने में तो पेस्टी लगता ही है इसे आप ऐसे भी इस टार्टर की रूप में ने सकते हैं पर इस ग्रेवी में डालने में और ही मज़ेदार लगता है निकाल लिया है अब हम इसमें जीरा डालेंगे एक चमच हम जीरा डालेंगे और जीरा को हमच्रे से तरगने देंगे जीरा तरक चुका है अब हम इसमें बारी कटा हुआ प्याज डालेंगे तो घर्णे के उपर ही जालेंगे नहीं तो सीटे आएंगे और इसे हम छॉप होने तक भून लेंगे तो हमें 2-3 मिन तर चलाते जुए भूनना है हमने प्याज को ब्राउन होने तक भून लिया है अब हम मसाला एड़ करेंगे तो हम यहाँ पे एक चमच लाल मीच पॉडर डालेंगे गैस का फ्लिम बिदम स्लो कड़की मसाला डालना है नहीं कि मसाला ज़ने लगता है एक चमच धनिया पॉडर आथा चमच खल्दी पॉडर यानि कि एक मिनट तक हम स्लो फ्लेम पर नगे तो आप नेख सकते हैं अपना मसाला जो है अच्छे से भौन चुका है अब हम इसमें बीच से कटा हुआ हड़ी मिर्च डालेंगे तो इससे हां ऐसे डाल देगे और साथ में हम डालेंगे एक बारी कटा हुआ टमार्टर तो इसे हमने इत्रम बारीक बारीक आड़ा है और मसारे के साथ हम इसे भूनेंगे तो माटर के साथ ही हम नमक डालेंगे तो टेस्ट के अनुशार हम इसमें नमक डालेंगे और टमाटर शॉक होने तक हम इसे भूनेंगे यानि कि 4-5 मिनट पर लगे जाना है तो माटर अच्छे स अब हम इसमें पानी डालेंगे तो हम अपने जरूरत के अनुसर पानी डालेंगे और इसे मीक्स कर लेंगे पानी के साथ हमने जो ये बेशन का घोल बनाया था उसमें से थोड़ा सा घोल बच गया है अगर आपके पास नहीं बचता है तो एक चमच बेशन लेके एक पतला सा घोल बनाके और ग्रेवी में डाल दीजिए इससे कड़ी बहुत ही अच्छी बनती है और खाने में टेश्ट तो आप देख सकते हैं अपनी ग्रेवी जो है बहुत ही बढ़िया थीक हो चुकी है हमें ऐसी ही ग्रेवी चाहिए फ्राई एक कड़ी के लिए अब हम इसमें थोड़ा सा गड़म मसाला डालेंगे तो एक चमच हम गड़म मसाला डालेंगे और शाथ में हम बारी कटा हुआ आप धनिया पत्ता डालेंगे तो जैसे सब को पता है धनिया पत्ता फ्रेस हो और ग्रेवी में पड़े तो कितना बढ़िया लगता है अब हम इसे अच्छे से मीक्स करके एक मिनट तर पका लेंगे तो आप देख सकते हैं मसाले में अच्छे सी वाल आल सुखा है अब हम इसमें अपना अंडे का पॉड़ा डालेंगे तो एक एक कड़के हम पॉड़ा को छोड़ देंगे और इसे हम हलके हाथों से मीक्स कर लेंगे अब हम इसे 5-10 मिनट तर ऐसे ही छोड़ देंगे ग्रेवी अच्छे से आपजाब कर लेगा अपना एक तो फिर हम इसे सर्व करेंगे अब चलिए हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं तो हम एक एक ऐसे एक पिस उठाएंगे और प्लेट में रखेंगे एक ख्राइट कढ़ी बनकर तयार है इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में जवरदस्त लगता है तो फिर्ट्स इस रिश्पी को आप जरूर ट्राइए कीजिए अगर आज की मेरी रिश्पी आपको पसंद आए तो मेरी जैनल को लाइक कीजिए शब्सक्राइब कीज और कमेट करना मत भूली धन्यवाद